Hello friends, welcome to Indian Tadka. आज मैं आपके लिए लाई हूँ बेसन की बर्फ़ी की रेसिपी, जिसे बनाना बहुत आसान है, बिल्कुल सिंपल इजी स्टेप्स हैं इसके और काफ़ी कम टाइम में इजीली बन करके तैयार हो जाती है। बेसन की बर्फ़ी बनाने के लिए सबसे पहले आपको बेसन लेना है। मैंने यहाँ पर हाफ़ के जी पाँच सौ ग्राम बेसन लिया है और बेसन की बर्फ़ी बनाने के लिए मोटा वाला जो बेसन होता है वो आपको लेना है। अगर आपके पास ये मोटा वाला दरदरा वाला बेसन अवेलेबल नहीं हो पा रहा है तो आप नॉर्मल बेसन भी ले सकते हैं। अब आपको इस बेसन में इस तरह से बीच में जगह बनानी है और इसमें आपको ऐड करना है देसी घी। तो मैंने यहाँ पर जितना बेसन लिया है उतनी ही बराबर क्वांटिटी में घी लिया है। थोड़ा सा घी हम इसमें बेसन में ऐड करेंगे और साथ ही मैं यहाँ पर थोड़ा सा गुनगुना पानी भी ऐड कर लूँगी। इस तरह से घी में पानी ऐड करने से इसमें लम्स नहीं बनेंगे। पानी आपको ज़्यादा ऐड नहीं करना है, बस थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे क्योंकि हमें इसका डो नहीं बनाना है। अब आपको इस घी और पानी के मिक्सचर को बेसन के साथ अच्छे से मिक्स कर लेना है। जितना आप इसे अच्छे से मिक्स करेंगे उतनी ही बढ़िया रहेगा। इसके जो बेसन के दाने हैं वो अच्छे से फूल जाएँगे और बेसन के दाने अगर फूल जाते हैं तो आपकी जो बर्फ़ी है वो दानेदार बनेगी और बिल्कुल सॉफ्ट बनेगी, जैसे मार्केट से आप लाते हैं वैसा ही टेक्सचर आएगा आपकी बर्फ़ी का। मिक्स करने के बाद आप देख पा रहे हैं बेसन एकदम दानेदार हो गया है। अगर आप नॉर्मल बेसन लेते हैं तो वो भी हल्का दानेदार तो हो ही जाएगा। अब हम इसे साइड रख देंगे और गैस पर लेंगे एक कढ़ाई जिसमें आपको बर्फ़ी बनानी है। मोटे तले की कढ़ाई लीजिएगा थोड़ी और इसमें हम ऐड करेंगे देसी घी। बाकी का बचा हुआ सारा घी आपको इस कढ़ाई में ऐड कर लेना है और हल्का घी गर्म होने के बाद इसमें हम ऐड करेंगे बेसन जो हमने पानी और घी से दरदरा करके रखा हुआ था, वो आपको बेसन इसमें ऐड कर लेना है और इस बेसन को आपको घी के साथ अच्छे से मिक्स करना है। और आप देखेंगे कि ये जो घी है वो एकदम परफेक्ट है क्योंकि इसमें सारा बेसन अच्छे से भीग गया है, कम नहीं रहा है अपना घी। आप चाहें तो ज़्यादा घी भी ऐड कर सकते हैं और कम भी ऐड कर सकते हैं। घी में बेसन को अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद अब आपको गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो कर देना है और लो फ्लेम पर इसे इस तरह से लगातार चलाते हुए पकाना है। तब तक पकाना है जब तक ये जो बेसन है वो अच्छे से भुन कर पक नहीं जाता। जब ये बेसन अच्छे से भून जाएगा, अच्छे से पक जाएगा तो ये सारा घी छोड़ देगा और एकदम दानेदार हो जाएगा और लिक्विड हो जाएगा। इसका जो टेक्सचर है वो एकदम लिक्विड हो जाएगा। तो आपको इसे तब तक लो फ्लेम पर ही पकाना है। पंद्रह मिनट के बाद आप देखें कि ये जो बेसन है वो धीरे धीरे घी छोड़ना स्टार्ट कर रहा है। अभी ये पूरी तरह से नहीं पका है और इसका जो कलर है वो भी चेंज होने लगा है धीरे धीरे। तो अभी आपको इसे और लगातार पकाते रहना है। और लगभग तीस मिनट के बाद आप देखें कि ये जो बेसन है वो परफेक्टली पक गया है। बेसन ने पूरी तरह से घी छोड़ दिया है। इसका कलर जो है वो भी हल्का बादामिया कलर हो गया है और इसका आप टेक्सचर देख पा रहे हैं कितना लिक्विड हो गया है। यानी कि ये जो बेसन है वो पूरी तरह से अच्छे से पक गया है। तो आपको इस बात का ज़रूर ध्यान रखना है कि आपका जो ये बेसन है वो पूरी तरह से अच्छे से पक जाना चाहिए, तभी आपकी बर्फ़ी एकदम परफेक्ट बनेगी। तो बेसन के अच्छे से भुनने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा फ्रेश दही, बिल्कुल भी खट्टा दही नहीं होना चाहिए, एकदम फ्रेश होना चाहिए, जिसे मैंने अच्छे से फेंट करके इसमें ऐड किया है। और दही डालने के तुरंत बाद आपको इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। आप देख पा रहे हैं किस तरह से झाग बन रहे हैं। दही ऐड करने से जो आपका बेसन के दाने हैं वो और अच्छे से फूल जाएंगे। अगर आप दही नहीं डालना चाहते हैं तो आप इसकी जगह इतने ही क्वांटिटी में पानी का छिड़काव भी कर सकते हैं, जिससे भी आपके जो बेसन के दाने हैं वो फूल जाएंगे और आपके जो बेसन का जो टेक्सचर है इसका वो एकदम बढ़िया हो जाएगा। बर्फ़ी बनाने के लिए अगर आप इन सभी स्टेप्स को अच्छे से फॉलो करेंगे तो यकीन मानिए आपकी बर्फ़ी बहुत ज़्यादा बढ़िया एकदम मार्केट जैसी बन करके तैयार होगी। दही डालने के पाँच मिनट बाद और पकाने से आप इसका टेक्सचर देख पा रहे हैं कितना दानेदार हो गया है। अब आपको इसमें ऐड करना है मावा। ग्राम में है लगभग 400 ग्राम के करीब। ये मावा आपको इस बेसन के साथ अच्छे से मिक्स कर लेना है। अगर आपका बिल्कुल सख्त मावा है, ठोस मावा है तो आपको गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देना है और आपका इस तरह से सॉफ्ट मावा है तो आप इसे मिक्स होने तक गैस की फ्लेम को ऑन रख कर ही इसे पकाएं। और जब बेसन में मावा पूरी तरह से अच्छे से मिक्स हो जाता है तब आपको गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देना है और इसमें हम ऐड करेंगे इलायची पाउडर। मैंने साबुत हरी इलायची को थोड़ी सी चीनी के साथ पीस करके ये पाउडर बनाया है। इलायची पाउडर को अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें हम थोड़ा सा जायफल और जावित्री पाउडर ऐड कर लेंगे। साथ ही मैं यहाँ पर थोड़े से पिस्ता भी ऐड कर रही हूँ, जिसे मैंने मोटा मोटा कूट करके तैयार किया है। तो ये जो बेसन की बर्फ़ी का जो मिक्सचर है वो रेडी हो गया है। अब आपको इसे अलग बर्तन में निकाल लेना है हल्का ठंडा करने के लिए। अब आपको बर्फ़ी के लिए चाशनी बना करके तैयार करनी है। इसके लिए आपको एक बड़ी सी कढ़ाई लेनी है और इसमें हम ऐड करेंगे 500 ग्राम चीनी। जितनी क्वांटिटी आपने बेसन की ली थी उतनी ही क्वांटिटी में आपको इसमें चीनी ऐड करनी है और चीनी का हाफ आपको इसमें पानी ऐड करना है। इस मेज़रमेंट के हिसाब से आप कितनी भी क्वांटिटी में इस बर्फ़ी को बना करके तैयार कर सकते हैं। ये बर्फ़ी राजस्थान की प्रसिद्ध बर्फ़ी है। चीनी के मेल्ट हो जाने के बाद आपको इसे लगभग पाँच से छः मिनट के लिए और पका लेना है, जिससे आपकी चाशनी जो है वो थोड़ी सी गाढ़ी हो जाएगी। आपको लगभग दो तार की चाशनी बनानी है। जब आपकी चाशनी पूरी तरह से अच्छे से पक जाती है तो आप इस तरह से चेक कर सकते हैं कि इसमें दो तार बन रहे हैं क्या नहीं। तो आप देख पा रहे हैं इसमें दो तार बन रहे हैं, तो आपकी जो ये चाशनी है वो बन करके तैयार हो गई है। अब आपको गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देना है और इसे आपको ठंडा कर लेना है। आपकी जो ये चाशनी है वो ज़्यादा नरम नहीं होनी चाहिए। अगर टाइट ज़्यादा हो जाती है तो आप इसमें थोड़ा सा पानी डालकर नरम कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा नरम ना रखिएगा इसे। जब चाशनी आपकी हल्की ठंडी हो जाती है तब हम इसमें ऐड करेंगे केसर का दूध। मैंने थोड़े से दूध में केसर के रेसे भिगो करके रखे हुए थे और वो आपको इसमें ऐड कर लेना है, जिससे इसमें केसर का अच्छा फ्लेवर आ जाए। साथ ही मैं चाशनी में ही थोड़ा सा फूड कलर भी ऐड कर रही हूँ। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, मैं सिर्फ अच्छे कलर के लिए इसे ऐड कर रही हूँ।
अब आपको इस चाशनी में ऐड कर लेना है बेसन का मिक्सचर जो हमने पहले से पका करके रखा हुआ था ठंडा करने के लिए, वो हल्का ठंडा हो गया है। अब आपको इसमें ऐड कर लेना है, गरम गरम ऐड नहीं करना है, दोनों चीज़ों को ठंडा करने के बाद ही मिक्स करना है, जिससे आपकी बर्फ़ी जो है वो बिल्कुल सॉफ्ट बनेगी। मिक्स करने के बाद आपको इसका टेक्सचर थोड़ा पतला पतला लगेगा, लेकिन आपको फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है। अब आपको इसे मिक्स करने के बाद थोड़ी देर के लिए सेट होने के लिए रख देना है, जिससे बेसन के जो दाने हैं वो फूल जाएंगे और सारी चाशनी अपने अंदर ऑब्ज़र्व कर लेंगे। अगर आपका जो टेक्सचर है इस तरह से नहीं होता है, थोड़ा सख्त हो जाता है, थोड़ा टाइट हो जाता है, तो आप इसमें हल्के से पानी के छींटे लगा सकते हैं और फिर आप इसे कुछ देर के लिए ठंडा होने के लिए साइड में रख दें। और थोड़ी देर बाद जब आप इसे चेक करेंगे तो आप इसका टेक्सचर देख पा रहे हैं, थोड़ा टाइट हो गया है, बेसन ने सारे चाशनी अपने अंदर ऑब्जर्व कर ली है। अब आपको इसे सेट करना है। तो मैंने यहाँ पर ये सिल्वर ट्रे ली है, जिसे मैं पहले थोड़ा सा घी लगाकर ग्रीस कर लूँगी, जिससे बर्फ़ी जो है वो आसानी से निकल जाए जमने के बाद। सारा मिक्सचर मैंने इस ट्रे में निकाल लिया है। अब आपको इसे इस तरह से फैला देना है चारों तरफ। आपको इसे ऊपर से ज़्यादा प्रेस नहीं करना है, ज़्यादा दबाव नहीं डालना है, जिससे आपकी बर्फ़ी जो है थोड़ा टाइट हो जाएगी, इसलिए आपको प्रेशर नहीं डालना है। हल्के हाथों से इसे आपको सेट करना है। सेट करने के बाद इसके ऊपर से हम स्प्रिंकल करेंगे दरदरी कूटी हुई इलायची। इलायची स्प्रिंकल करने के बाद मैं यहाँ पर थोड़े से एक पिस्ता भी ऐड कर रही हूँ। इस बेसन की बर्फ़ी में पिस्ते का बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। अब आपको ये इसके ऊपर लगा देना है सिल्वर वर्क। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, मेरे घर पर पड़ा हुआ था तो मैंने सोचा लगा ही दिया जाए, जिससे और अच्छी दिखेगी दिखने में। सिल्वर वर्क लगाने के बाद अब आपको इसे तीन से चार घंटे के लिए सेट होने के लिए रख देना है। और थोड़ी देर के बाद जब आपकी बर्फ़ी पूरी तरह से सेट हो जाती है तब आपको इसमें कट लगा देना है। इस तरह से कट कर लेना है। आप चाहें तो इसे जिस भी साइज़ और शेप में कट करना चाहें वैसे कट कर सकते हैं। मैंने इसे स्क्वायर शेप में कट किया है। और कट करने के बाद हमारी ये जो ये बेसन की बर्फ़ी है वो बन कर के तैयार हो गई है। मैं आपको इस बर्फ़ी का टेक्सचर भी दिखा देती हूँ, कितनी सॉफ्ट मक्खन जैसी सॉफ्ट है, मुंह में लेते ही घुल जाएगी और टेस्ट में तो इसका कोई जवाब ही नहीं है। लाजवाब बर्फ़ी ये बन कर के तैयार होगी। तो मेरे कहने से एक बार आप इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर करिएगा, यकीन मानिए आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। रेसिपी अगर आपको हमारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि इसी तरह की नई नई रेसिपीज़ मैं आप सभी के लिए लाती रहूँ। और हाँ, thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।